हेलो फ्रेंड्स आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल चेस्ट नौलिल पर मैं हूं कुमार बिने और इस वीडियो में मैं आपसे भूह अकृतिया और उनके विकास के बारे में डिस्कस करूंगा हम लोग क्ला अध्यान कर रहे हैं और इसके बाद में हम लोग 11 क्लास की जो जो ग्राफी की दूसरी न्सी आटी है उसको भी डिस्कस करेंगे उसके बाद हम लोग 12 की जो दो एंसी आटी उनके बारे उनको भी अच्छे से पढ़ेंगे फिर मैं कोसेश करूंगा अगर आप लोग चाहें मिलता है जो मुझे और अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाने की एक प्रेंडा देती है ठीक है तो आज का हमारा साथमा अध्याय है जिसमें हम लोग भू आकरतियों के बारे में जानेंगे और उनका डबलप्मेंट कैसे हुआ है यानि कि उनका विकास कैसे हुआ है इस बारे में हम लोग डेटेल में चर्चा करेंगे देखिए अध्याय काफी बड़े हैं इसलिए मैं बहुत ज्यादा डेटेल में बात नहीं कर पाता हूं लेकिन इन सभी अध्यायों से रिलेटेड वीडियो मैंने पहले ही अप्लोड कर दिया है तो अगर आप लोग च कमेंट सेक्शन में उसको पूस सकते हैं तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं आज का यह वीडियो पृत्वी के धरातल का निर्माड करने वाले पदार्थों पर अप्च्छे की प्रक्रिया के पच्चात भूआकरतिक कारक जैसे प्रवाहिजल भूमिकजल वायू हिमनत तथा तरंग अपरदन करते हैं आप यह जानते हैं कि अपरदन धरातलिये शुरूप को बदल देता ह निचेपण परक्रिया अपरदन परक्रिया का परड़ाम है और निचेपण से भी धरातलिये शुरूप में परिवर्तन आता है चूंकि यह अध्य है भूआकरतियों तथा उनके विकास से सम्बंदित है आता सबसे पहले यह जाने कि भूआकरति है क्या साधारान सब्दों में छोटे से मध्यमाकार के भूखंड ही भूआकरति कहलाते हैं यानि कि जो हमारे पास चक्तानों के छोटे और मध्यमाकार के भूखंड मिलते हैं उर्सी को हम भूआकरति कहते हैं अगर प्रिथवी के छोटे मध्यमाकार के अस्थलकंड को भूआकरत इस तरह से तो इनहीं को हम लोग कहते हैं भूद्री से ठीक है जो भूतल के बिस्तरित भाग पर हैं प्रतेग भूवाकृति का अपना भौतिक आकरती आकार वा पदार्थ होते हैं जो कि कुछ भूव परक्रियाओं और उनके कारकों द्वारा निर्मित हैं अधिक्तर भूव भूवाकृतिक प्रक्रियाओं वाकार्यकरताओं के लगातार धीमे अत्वा तेज गतिके कारण होता है जलवाय संबंधी तथा वाय रासियों के उद्वादार अत्वा छेते संचलन के कारण भूवाकृतिक प्रक्रियाओं के गहनता से या स्वयम से यह प्रक्रियाओं स् से अंत्रीत होती है। विकास का यह है अर्थ-ohutal के एक भाग में एक भुवाक्रति थिका इक दूसरी भुवहक्रति में या एक भुवाक्रति की एक रूप से दूसरे में परिव्धित होने के अवस्ठाओं से है। इसका भी प्राय? से एक ब्रिध्ध हो जाती है ुस 110 के प्रकार की प्रक्रिया चलती है हमारी भू आक्तियों के साथ में जन्म होता है उसके युण सब्सक्राइब वृष्घ्ष करेंगे थीक की भूतल के लगातार बदलते थिहास workers को समझना आतेन तावस ताकि इसे आसंतुलित किये बिना और भविस में इसकी संभावनाओं को कम किये बिना इसका प्रभावसाली रूप से उपयोग किया जासके। भुवाकर्तिक बिज्यान भुवतल के इतिहास का पुनर अध्यन है जिसमें इसके आकार, पदार्थों और प्रक्रियाओं जिनसे यह भुवतल निर्मिठ है का अध्यन किया जाता है। जिनके साथ अप्चे ववा ब्रिहत छरण भी सहायक होकर भुवतल को आकार देते हैं और बदलते हैं। यह भुवाकर्तिक कारक लंबे समय तक कारे करते हुए क्रमबद बदलाव लाते हैं। जिसके प्रिणाम सरूप अस्थल रूपों का अनुकर्मिक सिक्वेंशल विकास होता है। प्रतेग भुवाकर्तिक कारक एक विशेश प्रकार का अस्थल रूप समुच्चे बनाता है, यही नहीं प्रतेग प्रक्रिया वा कारक अपने द्वारा बनाए गए अस्थल रूपों पर एक अनोखी चाप छोड़ते हैं, आप जानते हैं कि अधिकतर भुवाकर्तिक प्रक् प्रक्रियाओं और कारकों के विशे में बताएगा जिन्होंने इसे निर्मित किया है या कर रहे हैं, यहां पर बॉक्स में देखी अधिकतर भुवाकर्तिक प्रक्रियाओं का बोध नहीं होता है, ऐसी कुछ प्रक्रियाओं बताएं जो देखी जा सकती है तथा ऐसी कुछ जिन्हें देखा नहीं जा सकता है चुकि भू आकर्तिक कारक अपर्दन वा निचीपन में सच्छम है अता अपर्दित और निचेपित दोनों परकार के अस्थलूपों का निर्माण होता है प्रतेक कारक द्वारा कई परकार के अस्थलूप बिक्सित होते हैं जो चट्टानों की संदचना और प्रकार या मोड जोड बिहंग, कठोरता, कोमलता, पारगम्मिता तथा अपारगम्मिता, भरंस, दरार, जोड आड़ी पर निर्भर करते हैं कुछ स्वतंतर स्वयम नियंतरक भी होते हैं, जैसे समुद्र तल का अस्थायत, भूतल का बिवर्तनिक रूप, फ्रड हमारा है जलवाय जो अस्थार रूपों के विकास को प्रभावित करते हैं, ये तीनों नियंतरक कारकों में से किसी में ब्योधान आने की कारण भी प्रमिक विकास को बाधित कर सकता है, इस अध्याय में आगे प्रतेग भू अकरतिक कारक जैसे प्रवाहित जल, भौम जल, हिमनत, तरंग और पौने, आज का संचित प्रस्तुत है, या भी प्रस्तुत है कि इन कारकों द्वारा भूतली अपर्दन कैसे प्रभावित होता ह इसके साथ ही कुछ अपर्दित वा निचेपित अस्तलूपों का विकास भी प्रस्तुत किया गया है, देखें हम लोग इस अध्याय में ही आगे इन सभी के बारे में अच्छे से समझेंगे, तो सबसे पहले हमें केस की बात करनी है प्रवाहित जल की, ठीक है, हमने पढ़ा एक-एक करके इन सभी को हम लोग समझेंगे कि आखर में ये प्रक्रियाय कैसे काम करती है, तो सबसे पहले हमें बात करेंगे प्रवाहित जल के बारे में, आदर प्रदेशों में जहां अतिधिक वर्सा होती है, प्रवाहित जल सबसे महत्पूर्ण भुवाकरतिक कारक है, मिन्स जहां पर जादा वर्चा होगी वहां पर यह एक महतमूर कारक के रूप में होता है। एक आदरप्रदेशों में जहां अतिधीक वर्चा होती है प्रवाहिच जल सबसे महतमूर भुवाक्रतिक कारक है, जो धरातल का निमनी करण के लिए उत्त्तरदाई होता है। प्रवाहित जल के दो तक्त हैं, एक धिरातल पर परत के रूप में फैला हुआ प्रवाह है दूसरा रहाँकिक प्रवाह है जो गाटी ओं में नदियों सरीताओं के रूप में बहता है प्रवाहिज जल द्वारा निर्मित अधिकतर अपरदित असलूप धाल प्रवंटा के लूब बैते हुई नदियों की आक्रामक वास्था से संबंदित हैं कालांतर में तेज धाल लगातार अपरदन की कारण मन धाल में परिवर्तित हो जाते हैं जिससे निशेपण आरम होता है तेज धाल में बहते वी शर्तायां भे कुछ निशेपित भुवाकतियां बनाती हैं लेकिन ये नदियों के माध्य पतार धी में धाल पर बने आकारों के पेच्छा बहुत कम होते हैं प्रवाहिज जल का धाल जितना मंध होगा उतना ही अधिक निशेपण होगा जब लगातार अपर्दन के कारण नदी तल समतल हो जाए तो अधो मुखी कटाओ कम हो जाता है और तटो का पार्श परदन बढ़ जाता है और इसके फलसरूप पहाडियां और घाटियां समतल पर हो सकता है प्रवाहिज जल के घरसंड के कारण बहते हुए तल द्वारा कम या अधिक मात्रा में भाक लाए गए तल चटों के कारण छोटी वा तंग चुद्र सरिताएं बनती हैं ये चुद्र सरिताएं धिरे धिरे लंबी और बिस्तरित और नलकाओं में बिक्सित हो जाती है इन अउनलकाओं कालांतर में अधिक चोड़ी गहरी तथा लंबी लंबाई में बिस्तरित होकर एक दूसरे में समाहित होकर घाटियों का जाल बनाती है प्रारंभी कवस्ताओं में अधों की कटाओ अधिक होता है जिससे आनियमित्ताय जैसे जल प्रपात वा सोप मंद हो जाती है इसी प्रकार अफवाब वेशिन के मध्य विभाजत तब तक निम्न होते जाते हैं जब तक कि ये पूर समतल नहीं हो जाते और अंत्ता एक धीमे उच्चा वच्का निर्माण होता है जिससे यत्रतत्र आवरोधी चट्टानों के आउसरे दिखाई देते है जिन्हें मोनो दनोक कहते हैं नदी अपरदन के द्वारा बने इस प्रकार के मैदान संप्राय मैदान या पेनी प्लेन कहलाते हैं प्रवाहिज जल से निर्मित प्रतेक अवस्था का स्थलोप संबंदी विशेष्टाओं का संचिप तुरणन निम्न प्रकार है देखे इसम के बारे में हमने डीटेल में आपको बताया है तो आप लोग चाहेंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद में अगर आपको और अच्छी समझ चाहिए होगी तो उसके लिए फिजिकल जोग्राफिय में आप लोग जाएंगे वहाँ पर जो अप्छे और अपरदन के के यह नदियां उतली वी आकार की घाटी बनाती है वी सेफ की वैली के बारे में हमने आपको बताया है जिनमें बाढ़ के मैदान लगबग अनुपस्थित या सकरे बाढ़ मैदान मुखी नदी के साथ पाए जाते हैं जल विभाजक अतिधिक बिस्तरित वा समतल होते हैं जिन में दलदलवा जीले होती हैं इन उचे समतल धरातल पर नदी विशर्फ बिक्सित हो जाते हैं ये विशर्फ अंतता उचे धरातलों में गभीर भूत हो जाते हैं अर्थात विशर्फ की तली में निम्न कटाओ होता है और ये गहराई में बढ़ते जाते हैं जहां पगल में कटाओ के बजाय यह नीचे की तरफ कटाओ करती है जिससे ये गहरी घाटियां हमारे वी सेप की घाटियां बनती जाती उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया इस पैराग्राफ में फिर हम बात करते हैं प्रोड़ा वस्था यानि मिच्योर स्टेट में इस अवस्था में नदी की जल की मात्रा अधिक होती है और सहाय नदिया भी इसमें आकर मिलती है नदी घाटियां वी आकार के होते हैं लेकिन गहरी होती हैं मुख नदी के ब्यापक और बिस्तरित होने से बिस्तरित बार के मैदान पाय जाते हैं जिससे घाटी के भीतर ही नदी विसर्फ बनाती होई प्रवाहित होती है इवास्था में निर्मिस सम्तल बिस्तरित वा अंतर नदिये दंदली चित्र लुप्त हो जाते हैं और नदी विभाजय का अस्पेक्ट होते हैं जलप्रपा इसकी तहाय नदियां मिलति हैं या चीजें दिखाई में वो सब भी दर्थ होने लगते हैं भात करें बृध्धावस्था कि में चोटी सहाइग नदियां कम होती हैं आध्यादो हो होते हैं इस को देखेह यहां पर दिया गया है इस फिएजन फिएगे नेकल धर्मपुरी तमिल नाडवह की समीब गार्ज की रूप में कावरी नदी का यहां पर देख रहे हi कि नदी कैसे बह रही है देखिए इसके नीचे से बहती है और यह वी शेप लगभग बना हुआ है उसी तरह से यहां पर सहीवत राज अमेरिका के को रोडों का भीरी क्रित बिस्तर प्रलूप है इसकी घाटी के कैनियन जैसे सुपान सद्री से पार्शोय ढाल दर्थाते हैं आप लोग देख रहेंगे कि किस तरह से यहां पर नदी आकरके मुड़ी है और कटान करते हुए यह आगे बढ़ रही है अब बात करते हैं अपरदित अस्थल रूप तो अस्थल रूपों की बात करें तो सबसे पहले उसमें हम बात करेंगे घाटियों के बारे में घाटि घाटियों का रूप धारण करती हैं लंबाई चोडाई एवन घाटियों के आधार पर ये घाटियां वी आकार घाटी गार्ज कैनियन आद्मे वरगी कृत की जा सकती हैं गार्ज एक गहरी सक्री घाटी होते हैं जिसके दोनों पास टिब्र ढाल के होते हैं ठीक है एक कैनियन किनारे भी खड़ी ढाल वाले होते हैं और यह भी गार्ज का ही बात गहरी होती है गार्ज की चोड़ाई इसके तल और उपरी भाग में लगभग एक समान होती है इसके विप्रीत एक कैनियन तल के पेच्छा उपरी भाग अधिक चोड़ा होता है वास्तों में कैनियन के बारे में बताए जा रहा हा स्ट और कैनियन होता है इस तरीके का सेफ होता है ठीक लेकिन जो काज का ही एक रूप होता है नहीं होती है पर मात करते हैं जल-गतिका और नमीट खुंड यानि कि पोथ होल्स एंड प्लंक पूल्स के बारे में पहाणी छित्रों में नदी तल से अपरदे छोटी चटानी तुकडे छोटे गर्तों में फसकर बृत्ता का रूप में घुमते हैं जिन्हें जल गर्तिका कहते हैं एक बार छोटे वा उतले में नदी घाटी गहरी होती जाती है जल प्रपात के तल में भी एक गहरे और बड़े जल गर्तिका का निर्माण होता है जो जल के उचाई से गिरने वा उनमें सिलाखंडों के बृत्ताकार घुमने से निर्मित होते हैं जल प्रपातों के तल में अपर्दन अधिक नहीं होता है लेकिन मंद धालों पर बहती हुई नदिया अधिक पास अपर्दन करती है 36 अपर्दन होने की कारण मंद धालों पर बहती हुई नदिया वक्रित होकर बहती है या नदी बिसर्प बनाती है नदी विसर्पों का बार मैदानों और डेल्टा मैदानों पर पाया जाना एक सामानी बात है क्योंकि यह नदी की ढाल बहुत मंद होता है कठोर चटानों वे गहरे कटे हुए और विस्त्रिद विसर्प मिलते हैं इन विसर्पों को अधा कर्तित विसर्प या गभीर भूद विसर्प कहा जाता है नदी विकास की प्रारंभी का वस्ता में प्रारंभी मंद ढ़ाल पर विसर्प रूप विक्सित होते हैं और ये लूप चटानों में गहराई तक होते हैं प्राया नदी अपर्दन के भूतल के धीमे वा लगातार उत्थान के कारण बनते हैं कालांतर में ये गहरे और विस्तित हो जाते हैं और कठो चट्टानी भागों में गहरे गार्ज और कैनियन के रूप में पाई जाते हैं ये उन प्राचीन धरातलों के परिचायक हैं जिन पर नदियां विक्सित हुई हैं अब हम बात करते हैं नदी बेदिकाओं के बारे में ठीक हैं नदी बेदिकाओं प्रारंभिक बाढ़ मैदानों या पुरानी नदी घाटियों के तलों के चिन हैं ये जलोड रहित मूला धार चट्टानों के धरातल या नदियों के तल हैं नदी बेदिकाएं मुक्ता अपरदित अस्थल रूप हैं क्योंकि ये नदी निशेपित बाढ़ मैदानों के लंबोत अपरदन से निर्मित होते हैं विभिन उचाईयों पर कई बेदिकाएं हो सकती हैं जो आरंभिक नदी जलस्तर को दर्साते हैं नदी बेदकाएं नदी के दोनों तरफ समार उशाई वाली हो सकती है और इनके सुरूब को युगम बेदकाएं कहते हैं नदी बेदकाएं उशाई वाली हो सकती हैं तो समंदर तल में बदलाओ आदी अब हम बात करते हैं निचेपित अस्थलोप यानि की जलोड पंक के बारे में जब नदी उच अस्थलों से बहती हुई गिरिपद वहा मंद ढ़ाल के मैदानों में प्रवेश करती हैं तो जलोड पंक का निर्माण होता है साधरान तया प्रवतिय चेत्रों में बहने वाली नदियां भारी वास्थूर रूप के नद भार को वहन करती हैं मंद ढ़ालों पर नदियां यह भार वहन करने में असमर्थ होती हैं तो यह संकु के आकार में निच्छेपित हो जाता है जिसे हम लोग कहते हैं जलोड पंक जो नदियां जलोड पंकों से बहती हैं वह प्राया अपने वास्थूर वाय मार्क को बहुत दूर तक नहीं बहती बलकि अपना मार्क बदल लेती हैं और कई साखाओं में बढ़ जाती हैं जिन्हें जल्ब बितरिकाएं कहते हैं – आधर प्रदेशों में जलोड पंक परायान निम्न संगुесяं की आकर्टी रठान सेर्थ से पाथ तक मन्न धालवाले होते हैं वा अधर populated जल्वावी प्रदेशों में ये तिब्र धालवाले वा उच्छ संगुन बनाते हैं डेल्टा की बात कर लेते हैं अब हम लोग डेल्टा जड़ोर पंखों की भात होते हैं लेकिन इनके विक्सित होने का अस्थान भिन्न होता है means नदियां जो हमारे रास्ते में बनाती है देखिए नदियां हमारे रास्ते में जो बनाती है इस तरह से जो उनके उच्छेपित होते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं जलोड पंक लेकिन नदी जब जाकर के जहां पर सागर में मिलती है वहाँ पर जो अस्तरकृतिया इसी तरह क बनती हैं उसे हम लोग कहते हैं जलोड उसे हम लोग डेल्टा कहते हैं तो चलिए डेल्टा की बात कर लेते हैं हम लोग वह जलोण अस्थरित होते हैं अर्थात मोटे पदा तट के निकट वा बारिक कंड जैसे चीका मिट्टी गाद आद सागर से दूर तक जमा हो जाता है जैसे जैसे डेल्टा का आकार बढ़ता है नदी बितरिकाओं की लंबाई बढ़ती जाती है और डेल्टा सागर के अंदर जा रहा है और यह धीरे-धीरे समंदर के अंदर तक फैलते हुए जा रहा है अब बात करते हैं बाढ़ मैदान प्राकृतिक तत्बंद और विशरपी रोधिका के बारे में जिस प्रकार अपरदन से घाटियां बनती है उसी प्रकार निचीपण से बाढ़ के मैदान विक् में मिलते हैं और जब बाढ़ हाने पर पानी तटो पर फैलता है तो यह उस तल पर जमा हो जाते हैं नदी निचेप से बने ऐसे तल सक्रिय बाढ़ के मैदान कहलाते हैं तलों के उच्छाई पर बने तटों को आ सक्रिय बाढ़ के मैदान केते हैं आ सक्रिय बाढ़ के मैद जाता है बाढ मैदानों के ऐसे चेत्र जो नदियों के कटे हुए या छूटे हुए भाग उनमें अस्थुल प्दार्थों के जमाऊ होते हैं ऐसे जमाऊ जो बाढ के पानी के फैलने से बनते हैं अप इच्छा करित महें कडों चिकनी मिट्टी गाद आध के होते हैं ऐसे बा करते हैं प्राकृतिक तडबंध और विशर्पी रोधिका बाढ़ प्राकृतिक तडबंध और विशर्पी रोधिका आज कुछ महत्पूर्ण अस्था रूप है जो बाढ़ के मैदानों से संबंदित हैं प्राकृतिक तडबंध बड़ी नदियों की किनारे पर पाये जाते ह करन बढ़े आकार का मलवा नदी के पास तर्टोग पर लंबे कटकों के रूप में जमा हो जाता है प्राकृतिक तर्टबंध नदी के सात हूंचे और नदी से दूर मंद्धार लवाले होते हैं नदी चैनल के निगट तत्दबंधों पर निछेप नदी के दूर के निछेबों के तुल्ला में पैच्छाक्रित, मोटे पदार्थों के होते हैं जब नदी का जल कम हो जाता है या नदी चहती जवस्था में अपना मार्ग बदलती है तो यह क्रमबध प्राकर्तिक तत्वन बनाती है नदी रोधिकाएं विशर्पी रोधिकाओं के नाम से भी जानी जाती है नदी रोधिकाएं या विशर्पी रोधिकाएं बड़ी नदी विशर्पों के उत्तल ढालों पर पाई जाती हैं ये रोजिकाएं प्रवाहित जल्द्वारा लाये गए तलचटों के नदी किनारों पर निशिपण के कारण बनती है इनकी चोड़ाई वा परिच्छेदिका लगभग एक समान होती है और इनके अवसाधी मिस्रित आकार के होते हैं अगर नदी रोजिकाओं की कटक एक से अधिक हो तो वा विशर्प और रोजिकाओं के मद्ध लंबे तंग वा लंबे गर्थ में पाए जाते हैं नदी में इनका कम प्रवा की मात्रा हुआ तलचट की आपूर्ती पर निर्भर करता है चुकि नदी और रोजिकाओं उसके उत्तल पर बनती है अता नदी के उत्तल तड़ पर अधिक परदन होता है यहां पर आप लोग देख रहेंगे प्राकरतिक तड़बंध और विशर्पी रोजिकाओं के चित्र बनाए गए हैं देखे जब नदी किसी अस्थान से हो करके बहती है तो वहां से एक प्राकरतिक तड़बंध बना देती है मिन्स एक ऐसा किनारा बना देती है कि उसी के अंदर नदी हो करके बहती है और यहाँ पर बात की गए है विसर पुरोध क्या है मिन्स जब नदी किसी अस्थान पर इस तरह से आ करके मुड़ जाती है तो उनकी बीच का जो रीजन होता है उसे हम लोग विसर पी संदिकाएं कहते हैं ठीक है उसी चीजों के बारे में यहाँ पर बताया गया है अब हम बात करते हैं नदी विसर प्यानी की मेंडर क्या होता है बिस्तित बाढ़ हुआ डेल्टा मैदानों में नदियां सायथी सीधे मार्गों में बहती होंगी बाढ़ हुआ डेल्टा मैदानों पर लूप जैसे चैनल प्रारूप विक्सित होते हैं जिनें विसर कहा जाता है चित्र में यहाँ पर देखिए बिशर्प एक अस्थल रूप ना होकर एक प्रकार का चैनल प्रारूप है नदी बिशर्प के निर्मित होने काराण ने मिलखेता हैं मंद धाल पर बहते जल को तटो पर छहती जिया पार्सवी कटाओ के करने की प्रवित कहोना तटो पर जलोड का अनियमित वा सांगठिक जमाओ जिससे जल का दबाओ का नदी पार्सों में बढ़ना प्राकरतिक जल का कोरियॉलिस प्रवाव में विशेपन ठीक उसी प्रकासे जैसे कोरियॉलिस बल से वायु का प्रवाव भी विशेपित होता है जब चैनल की धाल प्रवता अतिधिक मंद हो जाती है तो नदी के पानी का प्रवाव कम हो जाता है यहां पर मैं आपको पहले बता देता हूँ फिगर में फिर आगे पढ़ते हैं हम लोग ठीक है देखे इस तरह से जब नदी चलती है इस तरह से आप लोग देख रहे होंगे तो यह क्या होता है कभी कभी यह इस तरह से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है ठीक है तटो पर थोड़ी से अनिमेत्ताएं भी धीरे-धीरे मोडों के रूप में परवर्तित हो जाती है यह मोड नदी के अंदरुनी भाग में जलोड जमाओ के कारण गहरे हो जाते हैं और बाहरी किनारा अपरदित होता रहता है अगर अपरदन निशेपन तथा निम्न कटाओ न द्रूप में परवर्तित हो जाते हैं उत्तल किनारों का ढाल मंद होता है और ये इसकंद धाल कहलाते हैं विसर्पों के गहरे चले के आकार में बिक्षित हो जाने पर नदी घाटी की चोड़ाई बढ़ने पर और जल आयतन कम होने पर प्रवाहिज जलोड अधिक मात्रा में एक 36 औरोध की रूप में दीब की भाद निशेपित हो जाते हैं तथा मुख्य जलधारा कई भागों में बढ़ जाती है गुफिर नदी प्रारूप के लिए तटो पर अपरदनवा निशेप आवस्यक है या जब नदी में जल की मात्रा कम था जलोड अधिक हो जाएं तब चैनल में ही रेत, मिट्टी, बजरी, आधिका, लंबी और ओधिकाओं का जमाओ हो जाता है और नदी चैनल कई जल बितरिक आपस में मिल जाती है और फिर पतली पतली उपधाराओं में बढ़ जाती है इस प्रकार एक गुंफिर नदी प्रारूप का विकास होता है बात करते हैं भाउमजल यानिकी ग्राउंड वाडर की भाउमजल यहां एक संसाधन के रूप में वर्ड़ित नहीं है यहां भाउ मातल के नीचे चटानों की संधियों चिद्रोवा संस्तरन तल में होकर 36 अवस्ता में बहना प्रारम करता है जलका या 36 वा उद्वाधर प्रवाहिट चटानों की अपरदन का कारण है बहुतिक जल में प्रादार्थों के परिवहन द्वारा बने अस्थलूप मात्भीन है इसी कारण भूमिगत जल का कारिश सभी प्रकार के चट्टानों में नहीं देखा जा सकता। लेकिन ऐसी चट्टानें जैसे चूना पत्थर या डोलामाइट जिनमें कैलसियम कार्गोनेट की प्रधानता होती हैं, उन में धर्यातलिये वा भौमजल राषानिक प्रक्रिया दोरा घोली करन वा उच्छेपण अनेक अस्थर रूपों में बिक्सित करते हैं। यह दो प्रक्रिया या गोली करण रहा औशेपन या तो चूनापत्थर रहा टोलमाईट अस्थला करीत का नाम दिया गया है यहां नाम एड्रियाटिक सागर के साथ वालकन कास्ट शेतर के उपस्ति लाम इस्थोन चट्टानों पर विक्सित अस्थल कृतियों पर आधारित हैं अब बात करते हैं अपर द्रात्मक और शेत अपर दोनों परकार के अस्थलोप काष्ट अस्थला कृतियों की विशेश्ताइं हैं थीक है अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे अब बात करते हैं अपर दित अस्थल रूप यानिकि कुंड पूल्स के बाड़े में घोल रंद या मध्यमाकार के छोटे घोल गर्तों का निर्माण होता है जिनके बिले पर इन्हें बिले रंद्र यानि कि सॉलो होल्स कहते हैं घोल रंद्र कास्ट छेत्र में बहुतायत में पाये जाते हैं घोल रंद्र एक प्रकार के छिद्र होते हैं जो उपर से बृत्ताकारों नीचे से हेक्टेयर तक तथा गहराई आधा मेटर से 30 मीटर या उससे अधिक होती है इन में से कुछ का निर्माण अकेले गुलन प्रक्रिया द्वारा ही होता है और कुछ अन्य पहले ही गुलन प्रक्रिया द्वारा बनते हैं अगर इन गोल रंदरों की नीचे बनी कंद्राओं की छत ध्वस्ट हो जाये तो ये बड़े छिद्र ध्वस्त या निपात रंद के नाम से जाने जाते हैं अधितर घोलरंद उपर से अपरदित पदार्थों के जमने से ढग जाते हैं और उतले जलकुंड जैसे प्रतीत होते हैं ध्वस्त घोलरंद्रों को डोलाइन भी कहा जाता है 12 रंद्रों के पेच्छा घोल रंद्र अधिक संख्या में पाए जाते हैं देखें हम लोगों ने अभी तक जो फिजकल जोगराफी पढ़ा है उसमें हम लोगों नदी की कारे के रूप में पढ़ लिया है उसके बाद में इसको मैं अच्छे से आपको डिटेल में फिजकल जोगराफी में जो हमारा जियो मॉर्फोलोजी टॉपिक है उसके अंदर इसको कवर किया जाएगा तब आपको ये चीजे और अच्छे से क्लियर हो जाएगी यहां पर आपको मैं केवल बेसिक अंडर स्टेंडिंग देने की बात कर रहा हूं या कह सकते हैं कि एक परिच्छे करा रहा हूं ठीक है तो अब हम बात करते हैं निशेपित अस्थल रूपों के बारे में देखे अधिकतर निशेपित अस्थल रूप कंद्राओं के भीतर ही निर्मित होते हैं चूना पत्थर चत्टानों की मुख्य रसायन कैल्स्यम कर्बूनेट है जो कार्बन युक्त जल醉नकी वर्षा जल में गुला हुआ कार्बन में सिगृता से घुल जाता है जब इस जल का वास्पिकरण होता है तो घुले हुए कैलसिम कार्बोनेट का निशीपण हो जाता है या जब चट्टानों के छट से जल वास्पिकरण के साथ कार्बन डे अक्साइड गैस मुक्त हो जाती है तो calcium carbonate की चट्टानी धरातल पर टप करने से निचेपड हो जाता है ठीक है अब हम बात करते हैं क्या होता है stelectite, stelectamite और astam stelectite विभिन मुटाईयों के लटकते हुए हिम astam जैसे होते हैं प्राया ये आधार पर या कंदरा पर छत में लटके होते हैं पास मोटे होते हैं और अंद में छोर पर पतले होते हैं इस तरह से ये उपर किसी astalakriti में लटके होते हैं जैसे इस तरह से ठीक है ये अनेक आकारों में दिखाई देते हैं stelectite कंदराओं के फर्ष से उपर की तरफ बढ़ते हैं वास्तों में Stalagmite कंदराओं के छत से धरातल पर टपकने वाले चूना मिस्रिच जलसे बनते हैं या Stalagmite के ठीक नीचे पतले पाइप की आकरती में बनते हैं अब बात करते हैं हिमनदों की बारे में तथा परवट्शे घालों में बहते हैं जल के बिपरीत हिमनद परवा बहुत धीमा होता है हिमनद परद दिन कुछ सेंटीमीटर या इस से कम से हिमनदों से प्रवल अपरदन इससे कम से लेकर कुछ मीटे तक प्रवाहित हो सकते हैं हिम्नद मुक्म्हिता गुरूत्व बल के कारण गतिमान होते हैं हिम्नदों के प्रवल अपरधन होता है जिनके कारण इसमें अपने भार के उत्वपन घरसन है हिम्नद द्वारा करसित चट्टानी पधात इसके तल में ही इसके द्वारा घर सीटे जाते हैं या घाटी की किनारों पर अब घर्षण या अब घर्षण द्वाला अत्तित अपर्दन करते हैं हिम्नद अब छे रहित चट्टानों का भी प्रभाव साली करते हैं प्रभाव सालिय परदन करते हैं जिससे उचे परबत छोटी प्रहाणियों वा मैदानों में परिवर्तित हो जाते हैं